Kidyaan सपनों की उड़ान।
प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आज मैं आपको एक जंगल के दो दोस्तों की कहानी सुनाने वाला हूं। एक था हाथी का बच्चा गोलू, जो कि बहुत भारी भरकम और बड़े शरीर वाला था, और दूसरा दोस्त था एक खरगोश का बेटा Chotu, जो कि एकदम छोटा सा रुई जैसा मुलायम था। एक दिन Chotu और गोलू खेल रहे थे, तो Chotu खरगोश ने गोलू से कहा,
अरे गोलू, क्या तुम एक नया खेल खेलना चाहोगे?
तो यह सुनकर गोलू हाथी ने पूछ लिया,
हाँ, कौन सा गेम?
तो Chotu खरगोश ने समझाया,
देखो, तुम जमीन पर बैठ जाना और मैं छलांग लगाकर तुम्हारी पीठ पर चढ़ूंगा।
अब इस गेम का आइडिया गोलू हाथी को बहुत पसंद आया और वो झट से जमीन पर बैठ गया और बोला,
आओ मेरा दोस्त, छलांग लगाओ।
तो Chotu आराम आराम से पीछे हटा और तेजी से दौड़कर गोलू की पीठ पर चढ़ गया और हंसने लगा। अब क्योंकि Chotu एकदम मुलायम रुई जैसा था, तो इससे गोलू को गुदगुदी हुई और गोलू हंसता हुआ खड़ा हो गया और बोला,
<laughs> बहुत मजा आया, चलो अब मेरी बारी, तुम बैठो और मैं छलांग लगाता हूँ तुम्हारी पीठ पर।
अब यह सुनकर भाई साहब Chotu के तो होश उड़ गए कि इतना बड़ा हाथी एक छोटे से खरगोश के ऊपर छलांग लगाएगा तो बच्चे की तो जान ही निकल जाएगी ना। <laughs> तो ऐसे में घबराते हुए Chotu ने गोलू से कहा,
हाँ देख लो, पक्की बात है, अब तुम कूदना चाहते हो?
तो गोलू ने कहा,
हाँ बिल्कुल।
तो Chotu ने अपनी जान बचाने की आखिरी कोशिश करते हुए कहा,
<laughs> हाँ हाँ बिल्कुल, वैसे देख लो, मुझे इतना मजा नहीं आया था, अगर तुम चाहो तो रहने देते हैं।
लेकिन भाई साहब गोलू तो अपनी बारी लेना चाहता था और वो पीछे हटकर बोला,
जल्दी करो, मैं आ रहा हूँ।
और यह बोलकर दौड़ लगानी शुरू कर दी। और ऐसे में बेचारा डरा हुआ कांपता हुआ Chotu एक जगह बैठा रहा और जैसे ही गोलू ने छलांग लगाई, Chotu अपनी जगह से डरकर हट गया और गोलू धड़ाम से जमीन पर आ गिरा। अब गोलू के गिरने से सारी जमीन हिल गई और पास खड़े नारियल के पेड़ से नारियल की बरसात होनी शुरू हो गई और दो तीन नारियल आकर सीधा गोलू के ऊपर गिरे, जिससे गोलू डरकर दौड़ लगाने लगा और उन्हीं नारियलों में से एक नारियल सीधा आकर Chotu के सर पर गिरा। लेकिन Chotu तो अपने सर को मसलते हुए ये खैर बना रहा था,
नारियल लगा कोई बात नहीं, कम से कम गोलू से तो हल्का ही है। <laughs> बच गया, आओ।
<laughs> तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। चलिए फिर मुलाकात करता हूं आपके साथ अगली किसी कहानी में। तब तक के लिए सुनते रहिएगा Kidyaan, सपनों की उड़ान।